कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता जो स्टेज पे बैठे हैं हमारे प्यारे कार्यकरता शेर और शेर निया भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत आपने इतना प्यार दिखाया 25 किलोमीटर आप हमारे साथ चले सर्दी में चले इसके लिए आप सब का दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं और हर्याना की जनता जिसने हमें जबरदस रिस्पॉंस दिया है जिसने इस यात्रा को अपनी यात्रा बनाया है खास तोर से जो हमारे युवा हैं माताएं और बहने हैं आप सब को मैं दिल से अपना प्यार और धन्यवाद करना चाहता हूं यात्रा शुरू हुई थी तो हमारे जो प्रेस के मित्र हैं उन्होंने कहा कि केरला में अच्छा रिस्पॉंस है उत्तर भारत में यात्रा को रिस्पॉंस नहीं मिलेगा माराश्टरा में करनाटक में नहीं मिलेगा करनाटक में बीजेपी की सरकार है करनाटक पहुँचे तो केरला से बहतर रिस्पॉंस करनाटक में मिला फिर मीडिया ने कहा कि भई करनाटक में मिल गया response महाराश्रा में नहीं मिलेगा महाराश्रा पहुँचे करनाटक से बहतर response उसके बाद कहते हैं मध्यप्रदेश में BJP की सरकार है नौर्थ इंडिया है वहाँ पे तो सवाल नहीं उठता वहाँ पे लाखों लोग आ गए बाहर सडकों पे गाओं के गाओं शेहर के शेहर बाहर आ गए फिर कहते हैं हाँ मध्यप्रदेश में response मिल गया हर्याना में नहीं मिलेगा और हर्याना ने बागी सब प्रदेशों को दिखा दिया कि हर्याना क्या है और हर्याना क्या कर सकता है और जो हमने नफरत मिटाने की बात की डर मिटाने की बात की वो सचमुच हमें इन सडकों पे आपने दिखाया है इस यात्रा में किसी ने गलत तरीके से किसी से बात नहीं की कोई गिरा, चाही हिंदू हो, मुसलमान हो, सिक्ख हो, हिसाई हो मैंने अपनी आँखों से देखा जैसे ही गिरा, यात्रा ने उस व्यक्ति को अपने गोध में लिया किसी ने नहीं पूछा भई तुम हिंदू हो, मुसल्मान हो, सिक्ष हो, हिसाई हो, कौन सी जाहत के हो न, जैसे ही कोई गिरा, वैसे ही पुरी यात्रा ने, हिंदुस्तान ने, उसको अपना माना, उसको उठाया, पानी पिलाया, अगर पट्टी की जरूरत थी, पट्टी की, और फिर का चलो चलो हमारे साथ चलो, यह आपने दिखाया हमें, और यह नई चीज नहीं है, यह आपका जो प्रदेश है, यह सदियों से, देश को यही दिखा रहा है, महभारत की जमीन है, कौरव पांडवों की जमीन है, जो उस समय लड़ाई थी, बात लोगों को अभी समझ नहीं आ रही है, मगर जो उस समय लड़ाई थी, वो ही आज लड़ाई है, लड़ाई किसके बीच में है, नहीं, देखिए, पांडव कौन थे, अरजुन, भीम, ये लोग कौन थे, ये लोग तपस्या करते थे, क्या पांडवों ने, इस धर्ती पे नफरत फिलाई थी क्या, आपने महबारत पड़ी है, क्या उसमें लिखा है, कि पांडवों ने, किसी गरीब व्यक्ती के खिलाफ अपराद किया, कहीं लिखा है, पांडवों ने, डिमोनेट्टाइजेशन किया क्या, नोट बन्दी की थी क्या, गलत GST लागू की थी क्या, कभी करते, کभी नहीं करते, क्यूंक नहीं करते, क्यूंकि वो तपस्वी थे, और वो जानते थे, कि नोट बंदी गलत GST किसान बिल इस धर्ती के जो तपस्वी हैं उनसे चोरी करने का तरीका है एक तरफ तपस्वी थे पाँच थे दूसरी तरफ संगठन था एक तरफ पाँच तपस्वी और भीड उनके साथ पांडवों के साथ हर धर्म के लोग थे जैसे ही यहाँ पर यात्रा चल रही है इसमें कोई यह नहीं पूछता भईया कौन हो कहां से आये हो महब्बत की दुकान है यह पांडवों ने भी आप याद रखिए आप याद रखिए पांडवों ने भी पांडवों ने भी अन्याय के खिलाव काम किया था पांडवों ने भी पांडवों ने भी नफरत के बाजार में महब्बत की दुकान खोली थी देखिए पुलिस वाले सिर हिला रहें हैं देखिए मुश्कुरा के सिर हिला रहें पुलिस वाले समझते हैं यह भैया कैमरा इस साइड मत दिखा देना भज जाएंगे गल्ती से भी मत दिखा देना कौरव कौन थे भईया कौरव के हाथ में 21 सदी के कौरव बता देता हूं 21 सदी के कौरव हाफ पैंट खाकी हाफ पैंट पहनते हैं हाथ में लाठी लिए होते हैं और शाका लगाते हैं उनके साइड में उनकी तरफ हिंदुस्तान के दो तीन सबसे अमीर अरब पती कौरों के साथ खड़े है भाई और मेंनो नोट बंदी किसने करवाई गलत GST किसने लागू की किसके लिए की गई और किसके खिलाफ की गई ये आप समझिये नोट बंदी गलत GST नरेंद्र मोदी ने जरूर साइन किया मगर नरेंद्र मोदी जी की शक्ती ने गलत GST नोट बंदी नहीं लागू करवाई हिंदुस्तान के दो तीन अरब पतियों की शक्ती ने इन्हों ने प्रधान मंत्री का हाथ चलाया मानो ना मानो आपको देखने को मिलेगा उस समय के अरब पति पांडवों के साथ खड़े थे क्या अगर खड़े होते तो पांडव जंगल में क्यों बैठे थे पांडवों को घर से क्यों निकाला क्योंकि उनके साथ अरब पति नहीं खड़े थे मगर उनके साथ इस धर्ती की जंता इस धर्ती के किसान इस धर्ती के मजदूर इस धर्ती के गरीब इस धर्ती के छोटे दुकानदार इस धर्ती के स्मॉल और मीडियों बिसने सब खड़े थे ये देश भाई और मेनो ये देश तपस्वियों का देश है मुझे कहा जाता है मुझे किसी ने कहा आप तीन हजार किलोमीटर चले मैंने उससे का तो क्या हुआ मैंने क्या बड़ी बात कर दी अगर आप जाओ और इस देश के किसी किसी भी किसान से पूछो भाई पिछले चार महीनों में आप कितने किलोमीटर चले हो वो आपको बता देगा तीन हजार चार हजार पाँच हजार किलोमीटर चला हूँ हाँ कन्या कुमारी से दिल्ली नहीं चला हूँ मगर अपने खेत में चला हूँ मंडी गया हूँ मंडी जाकर वापस आया हूँ फिर मंडी गया हूँ फिर वापस आया हूँ खाद खरीदने गया हूँ बीज खरीदने गया हूँ मैंने क्या बड़ा काम किया कुछ नहीं किसी भी मज़दूर से आप पूछ लो आपको बताएगा 24 घंटा 24 घंटा मैं सर पर बोज रखके आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे चलता जाता हूँ वो ये जो घड़ी है ना फिट्विट वाली ये जो मैं पहना हूँ जो किलोमेटर दिखा देती है वो नहीं पहनता है इसलिए उसको शायद पता नहीं लगता कितने किलोमीटर चला है हमारे साथ यातरी चले मुझे कहते हैं भाईया 3000 किलोमीटर चले मैंने उससे का भाईया तुम्हें खाना मिला आज सुबह भुजन खाये तुमने कितने बार भुजन खाया तीन बार खाया ना तो वह जो चल रहे हैं आधी रोटी खा रहे हैं और तुम क्या बड़ी बात कर रहे हैं वह आधी रोटी पर 3000 किलोमीटर चलते हैं तुम भरपूर खाना खाके 3000 हजार किलोमीटर चलके छाती फहला रहे है इनको अभी तक समझ नहीं आरही बात नहीं उन को समझ नहीं आरही बात देखو यह कह रहे हैं यह सफेड टी-शिट क्यों पहना है इसको सर्दी नहीं लगती सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ मैं आपको बताता हूँ क्यों पहना हूँ यात्रा शुरू ही किरला में बयंकर गर्मी ऐसा लग रहा था बहिया टी-शिट उतार दो मतलब उसमें पसीने आ रहे थे हुमिडिटी बहुत थी किरला में काफी मतलब गर्मी लगी फिर मैं मद्यत प्रदेश में गया थोड़ी ठंड होने लगी थोड़ी से मतलब ज्यादा नहीं सुबह सुबह क्या हुआ छे बज़े हम निकलते हैं सुबह सुबह तीन गरीब बच्चे मेरे पास आ गए फटी वी शर्ट थी और जब मैंने उनको ऐसे पकड़ा हाथ लगाया फोटो के लिए फोटो लेना चाहते थे एक इस साइड और एक साइड लड़कियां थी एक साइड एक साइड जैसे मैंने उनको पकड़ा वो कांप नहीं थी ठंड से कांप नी थी और फिर मैंने देखा पतली सी शर्ट थी उस दिन मैंने निन्ने ले लिया कि जब तक मैं नहीं कांपूंगा मैं टी शर्ट पहनूंगा जब कांपना शुरू हो जाएगा जब मुझे अच्छी मतलब ठंड लगने लगेगी जब जबर्दस कटिनाई होगी तो फिर मैं स्वेटर पहनने का सोचूंगा मगर उससे पहले नहीं करूंगा मैं उनको मेसेज देना चाहता हूँ उन तीन लड़कियों को देना चाहता हूँ कि अगर आपको ठंड लग रही है तो फिर राहूल गांदी को भी ठंड लगेगी जिस दिन आपने स्वेटर पहन लिया उस दिन राउल गांधी स्वेटर पहन लेगा नई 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 ये बात मत बोलो ये फिर से आप गल्द बात बोलना शुरू कर देओ महात्मा गांधी नहीं हूँ मैं आप नहीं सुनो ये मेरे जैसे इस देश में करोणों लोग है ठीक है करोणों लोग है यहाँ पे क्या हो रहा है यहाँ पे काम कोई कर रहा है तो पस्या कोई कर रहा है जैसे मैंने पांडवों की बात की यहाँ पे युद हुआ था हजारों लोग मरे थे वो क्यूं हुआ था क्योंकि उस समय हिंदुस्तान में जो काम कर रहा था जो तपस्या कर रहा था उस समय किसान थे, मजदूर थे आज किसान है, मजदूर है छोटे विया पारी है स्मॉल और मीडियम बिजनिस चलाते हैं आज हमारे पास माइक्रोसकोब बनाने वाले लोग आए आप बनाते हैं मैनुफैक्चरिंग है देखो इनकी सौ दो सो लोगों को ये रोजगार देते हैं ये तपस्या करते हैं 24 गंटा कोई माइक्रोसकोब बनाता है कोई यहाँ पर पोल्टरी फार्म चलाता है कोई कोई खेती करता है गंटा उगाता ये तपस्या है देश के और खाता कोई और है और खाता कोई और है और जो खाता है भईया वो तो दिखते भी नहीं है उधारन देता हूँ प्रधान मंत्री भीमा योजना आपके जेव में से पैसा निकलता है आप देते हो और हिंदुस्तान की सरकार आपका पैसा उसमें जोड़ती है आप सुबह चार बज़े उठते हो हम छे बज़े उठते हैं आप चार बज़े उठते हो चार बज़े उठने के बाद आप काम शुरू करते हो आपके साथ खेत में आपके इतने चोटे-चोटे बच्चे होते हैं, पूरा परिवार काम करता है, फिर तुफान आता है, आंधी आती है, बारिश होती है, ओले गिरते हैं, और फिर आप जाते हो बीमा लेने, के तो बहिया, चलो नुक्सान हो गया, बीमा का पैसा तो भरा था, पता लगता है, इंटरनेट पे आपको कमपणी नहीं मिलेगी, नाम नहीं मिलेगा, फोन करो, कोई जवाब नहीं देगा, आपकी तपस्या, कोई और खा गया, GST के बारे में बताता हूँ, मज़ेदार बात मैंने सुनी, अगर आप, चाहिए वो मैदा हो, गुड हो, अगर आप 25 किलो से कम, मैदा गुड, अपनी दुकान में बेचते हो, छोटे भी अपारी को बात कर रहा हूँ, अगर 25 किलो से कम बेचते हो, तो आप पर GST लग जाती है, और अगर आप 25 किलो से ज़्यादा बेचते हो, आप इक GST नहीं, मतलब छोटे भी अपारी पे GST, अदानी पे GST नहीं, क्यों, आपने क्या गलती की, अगर आप पे लग रही है, तो उन पे लगनी चाहिए, अगर उन पे ना लगे, तो आप पे ना लगे, किसाना है, हमारे पास MSP की बात की, हिमाचल प्रदेश में, मैंने आज अगबार में पड़ा, सेव का पूरा का पूरा वियपार, एक उद्योगपती के हाथ में, जमु कश्मीर जाएंगे, पूरा का पूरा सेव का वियवार, उसी अद्योगपती के हाथ में, नई नई हुए भाइया क्योंकि शहीद जो होता है उसको शहीद का द्रजा मिलता भाइया मैंने बात उठाई कॉंग्रेस पार्टी ने बात उठाई कि भाइया ये 700 लोग शहीद हुए इनका नाम तो ले लिजे पार्लिमें रजा ठाउस में प्रणामंत्री कहते हैं कोई शहीद नहीं हुआ हमने मौन करा दिया वहां पर मैं खड़ा हो गया मैंने का भाई हम तो मौन करेंगे स्पीकर गुस्सा हो गया मुझसे कहते देखिए पार्लिमंट हाउस में जो 700 किसान शहीद हुए हैं उनके लिए दो मिनट मौन नहीं रखा जा सकता है हम जानतेंगी शहीद हुए हैं उनके परिवार जानतेंगी शहीद हुए हिद्धुस्ताइन की सरकार नहीं जानते हुए उनके लिए नहीं शहीद हुए मगर वैसे मैं उनकी बराई इतना नहीं करना चाहता हूँ करने जो करने दो उनको मैं क्या चाहता हूँ कि जो तपस्वी है चाहिए वो किसान हो मजदूर हो छोटा वियापारी हो जो वो तपस्या कर रहे है गीता में लिखा है क्या लिखा है गीता में तपस्या के बारे में बताईए वह आप से ले रहाने तपस्या करो और फल मत देखो मगर गीता में ये नहीं लिखा है कि तपस्या करो और फल नहीं मिलेगा तो गीता में लिखा है तपस्या करो और ये देश तपस्या कर रहा है और इस देश की सरकार को उस तपस्वी की मदद करनी चाहिए, उस तपस्वी की रक्षा करनी चाहिए, ऐसा इंदुस्तान में देखना चाहता हूं, यात्रा का यही लक्ष है, यात्रा का लक्ष यह है, यात्रा देश को यह बता रही है, कि आपकी तपस्या जाया नहीं जानी चाहिए, मैं जानता हूं, कि जिस दिन, हिंदुस्तान के किसान, मजदूर, छोटे वियापारी, इनकी तपस्या का फल मिल जाएगा, उस दिन, इस देश के सामने कोई देश नहीं खड़ा हो सकता है, यह आप, यह आप, अपने मॉबाइल फोन के पीछे देखो, इसमें लिखा मेड इन चाइना, पुलीस वालों के जूतों के नीचे लिखा होगा मेड इन चाइना, तंग आगया हूँ मैं मेड इन चाइना से, जहां देखो मेड इन चाइना, मेड इन चाइना, मैं चाहता हूँ कि वहाँ पे बेजिंग में एक चाइना का युवा फोन देखो, उसमें लिखा हो, मेड इन कुरुक्षेत्र, ले, ऐसा इंदोस्तान चाहता हूँ, और जो कुरिकशेत्र में, जिसने माइक्रोस्कोप बनाया, और स्री अमबाला, जिसने अमबाला में माइक्रो स्कोप बनाया, उसके जेव में, चाइना के युवा के पैसे आए, ये चाहता हूँ मैं, तो मगर सबसे पहला कदम सबसे पहला कदम डर और नफरत को मिटाने का है देखिए हरियाना में युद हुआ था पांडवों ने डर और नफरत को मिटाने का काम किया था जैसे मैंने कहा नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोली थी और ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये मत सोचे कि मेरा नारा है मेरा नारा नहीं उनका नारा है ये ये पांडवो का नारा है ये पांडवो का नारा है ये बगवान राम का नारा है ये इस देश का नारा है और हजारों सालों से ये नारा चल रहा है ये कुछ निया काम नहीं किया मैंने आकरी बात कहना चाहता हूँ और ये आपको मालूम होनी चाहिए देखिए जब भी मैं चल रहा हूँ जहां भी मैं जाता हूँ राजिस्तान में जे सिया राम जै सिया राम अच्छा ये RSS वाले हरर महादेव तो कभी नहीं कहते अब देखो नोट करो कभी नहीं कहते ये क्यों नहीं कहते नहीं मैंने सोचा इसके बारे में क्यों नहीं कहते हरर महादेव क्यों नहीं कहते और ये हिंदुस्तान की तपस्या पर आक्रमन कर रहे हैं इसलिए हर हर महादेव नहीं कह सकते मगर बात मैं जैसिया राम की कर रहा हूँ यहां पर राम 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 सुना मैंने राम राम जैसिया राम अब जैसिया राम ये कभी नहीं कहते इन्होंने सीता जी को नारे से निकाल दिया उठा के बाहर फेक दिया का हम नहीं कहेंगे ये हमारी हिस्ट्री हमारे संसकार हमारे इतिहास के खिलाफ काम किया इन्होंने और जब भी कॉंग्रेस पार्टी का कोई भी कार्य करता RSS के कारे करता के सामने आए उससे कहो तुम जैसी आराम कहोगे और उससे जैसी आराम कहलवाओ क्योंकि जितने जरूरी राम थे उतनी ही जरूरी सीता थी तो आप सब यहां आए इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ और आज एक कमी रह गई आज एक कमी रह गई हमने आज वो जो BJP के लोग करते हैं देखिए उनके संगठन में महिलाई तो होती नहीं है अलावी नहीं है अभी तक नहीं समझाया मुझे उनके संगठन में महिलाई क्यों नहीं है वो अलग बात है मगर आज हमने पूरा दिन महिलाओं का कर दिया तो जो हमारे पुर्ष हैं उनको आज थोड़ी मुश्किल हुई आप अंदर नहीं आ पाए आप मिल नहीं पाए तो आप मैं आपसे माफी मांगना चाहता हूँ और कल दोनों स्त्री और पुर्ष का दिन है तो आप सब आप सब लोग आप आएंगे और आपसे मिल सकेंगे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैद